ज्यादा तर लोगों के लिए और्गैजम शब्द का अर्थ हमेशा कामुकता होता है। यह आपको शिखर पर होने का एक एहसास देता है, पर यह आपको परम शिखर तक नहीं ले जाता। लेकिन जब व्यक्ति जान जाता है कि परमानंद में कैसे जीना है और उसे भौतिक्ता की जरुवत नहीं होती, तब यह और्गैजम हमेशा बना रहता है। आम तोर पर ज्याता तर लोगों के लिए, या अगर अनुभव में नहीं, तो कम से कम भाशा में, ज्याता तर लोगों के लिए और्गैजम का अर्थ हमेशा कामुकता होता है। पर यह सच नहीं है। मूल रूप से और्गैजम का अर्थ है एक भीतरी आनंद पूर्ण अवस्था। आम तोर पर इस शब्द का इस्तिमाल कामुकता के संबंध में किया जाता है। क्योंकि दुर्भाग्य से ज्याता तर लोगों ने कामुकता की भौतिक तीवरता से बड़े किसी दूसरे अनुभव को शायद नहीं जाना है। ज्याता तर लोगों ने उससे ज्यादा कुछ भी नहीं जाना है। तो उन्होंने और्गैजम शब्द का उप्योग कामुकता के लिए करना शुरू कर दिया। और्गैजम का अर्थ उससे कहीं अधिक है कि आपका पूरा जीव एक खास उन्चाई तक पहुँच गया है। कामुकता से ऐसा नहीं होता। यह आपको शिखर का एक बोध देती है पर यह आपको परम शिखर तक नहीं ले जाती। जहां आपके शरीर की हर कोशिका में उर्जा का विस्फोट हो। तो और्गैजम शब्द के लिए कामुकता या सेक्स बहुत छोटी क्रिया है। यह अपर्याप्थ है। बात बस यह है कि जब व्यक्ति भौतिक रूप से आनंद की एक अवस्ता में पहुँचता है। पर जब व्यक्ति को परमानंद में जीने के लिए भौतिकता की जरुवत नहीं रह जाती। तो यह एक लगातार चलने वाला ओर्गैजम है। भारत में हमारे पास इसके लिए एक बहतर शब्द है। हम इसे आनंद कहते हैं। आनंद ओर्गैजम है। हमने इश्वर को एक और्गैजम कहा है। हमने कहा इश्वर आनंद है, ब्रह्मानंद। इसलिए जब हम ब्रह्मानंद कहते हैं, तो हमारा मतलब है, जिसे आप इश्वर कहते हैं, वो परम और्गैजम है। अगर आप जीवन को इमानदारी से देखते हैं, स्वार्थी धार्मिक प्रक्रियाओं को एक और रखकर, तो वो एक मात्र चीज जिसे मनुष्य खोज रहा है, वो मधुर्ता की परम अवस्था है। वो इसे परमेश्वर या सामराज्य कहता है, वो इसे स्वर्ग कहता है, वो इसे जो भी कहता है, वास्तव में, वो एक परम और्गैजम की खोज में है। वो किसी और चीज को नहीं खोज रहा। इसलिए ईश्वर को आनंद कहा गया है, या ईश्वर को और्गैजम कहा गया है, और्गैजम एक परियाप्त शब्द नहीं है। आनंद, उस चीज को और्गैजम शब्द की तुलना में कहीं बड़े तरीके से कहता है। इसलिए पूर्वी देशों में ईश्वर को आनंद कहते हैं, परम और्गैजम ईश्वर है। अगर आप सीमित चीजों से संतुष्ट होना चाहते हैं, तो आप कामुक्ता, शराब, ड्रग्स को आजमा सकते हैं। यह आपको बस गुलाम बनाएंगे, यह आपको मुक्त नहीं करते हैं, क्यूंकि यह आनंद नहीं है, यह बस सुख है, सुख हमेशा उलजाता है, लोग सुख खोशते हैं, क्यूंकि खुशे गायब है, क्यूंकि आनंद लापता है, अगर आप आनंदित हैं, तो आप निश परच्चित रूप से सुख नहीं खोजेंगे, क्या ऐसा नहीं है? अगर आप इस समय सच में आनंद पूर्ण हैं, तो क्या आप सुख चाहेंगे? सुख केबल आनंद की एक चाहा है, ये कभी भी वास्तविक चीज नहीं होती, ये बस आपको एक चाहा प्रदान करता है, लेकिन जब आपने असली चीज को नहीं जाना है, तो एक चाहा से काम चल जाएगा, मैं इसके खिलाफ नहीं हूँ, पर अगर आप सुख की सीमा को नहीं पहचानते, तो आप इसमें उलज जाएंगे, जितना ज्यादा आप सुख के पीछे भागते हैं, उतना ही ज्यादा आप सुख के विश्यों में उलजते जाते हैं, लेकिन जितना ज्यादा आप आनंद पूरुन होते जाते हैं, उतना ह अप सच में आनंद पूरुण होते हैं तब किसी भी चीज पी ज़रूरत नहीं होती, कोई भोजर नहीं चाहिए, कोई नीन नहीं चाहिए, यहां तक की जीवन भी नहीं चाहिए. असल में जब आप सचमुच आनंदित होते हैं तो आप मरने को तयार होंगे क्रिपया ऐसे समझेए केबल वही जो निरंतर मरने को तयार है अपने जीवन के हर पल में केबल वही जीवन को जानेगा क्यूंकि अगर आप नहीं जानते कि जीवन के रसातल में कैसे गिरा जाए, तो आप कभी भी जीवन के शिखर को नहीं जान पाएंगे. जीवन की कई परते हैं और यही समस्या बन गई है. पर लोग सोचते हैं कि एक परत दूसरी परत के खिलाफ है क्यूंकि वे जीवन को तर्क से समझ रहे हैं. जीवन और मृत्यू एक दूसरे के भीतर हैं. क्या वे एक के बाद एक हैं? वे एक के बाद एक नहीं हैं. वे एक के भीतर एक हैं. कृपया देखिए. अगर आप मृत्यू के पाताल में गिरने के इच्छुक हैं तब ही आप जीवन के शिखर को जानेंगे आम तोर पर अंग्रेजी भाशा में अगर आप एक निराश वस्ता में हैं तो अंग्रेजी में कहते हैं आप अंधी खाई में गिर रहें ख्रिपया ऐसे समझे लोगों की समझ सिर्फ सतह पर काम करती है अगर कोई खाई तलहीन है तो वाकई कोई खत्रा नहीं है, है न? यह सबसे शांदार चीज है अगर कोई चीज तलहीन है और आप उसमें गिर जाते हैं तो आप हमेशा के लिए मुक्त होकर गिरते रहेंगे समस्या तभी होती है जब तल होता है एक बार ऐसा हुआ शंकरन पिल्ले दूसरी मंजल से गिर गए और उन्हें चोट लगी लोग उनके चारो और एक अठा हो गए और पूछा क्या गिरने से आपको चोट लगी? उन्होंने कहा अरे मूर्खों गिरने से नहीं रुकने से लगी चोट गिरने से नहीं लगती हमेशा जमीन पर आकर रुकने से चोट लगती है है ना? क्या है